नमस्कार दोस्तों, RPSC ASPIRANTS में आप सभी का स्वागत है। और अपन एम्ब्रियोनिक इंडक्शन वाला टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया है और आज हम पढ़ेंगे Fate of Germ layer. वैसे GERMLAYER के बारे में हम पढ़ चुके हैं, लेकिन आज हम ये देखेंगे कि कौन सी GERMLAYER के द्वारा कौन-कौन से ऑर्गन का निर्माण होता है। तो आप सभी को पता है कि GERMLAYER कितनी होती हैं, तीन होती हैं। कितनी होती हैं? तीन होती हैं। कौन-कौन सी? एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे एक्टोडर्म, Fate of ectoderm. तो डायग्राम भी बनाया ताकि चीज़ें अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए, आसानी से दिमाग में क्या हो जाए, फिट हो जाए। तो आपको ऊपर की तरफ नज़र आ रहा है ये क्या है, हेयर है, अपने बाल है ना। और ये है ब्रेन, जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो पूरी बॉडी का क्या करता है, कंट्रोल करने का काम करता है। और ये रेटिना, माउथ, नर्वस सिस्टम है ये अपना, और ये स्किन, और ये है एनल कैनाल। इन सभी का निर्माण किससे होता है? एक्टोडर्म से होता है। किससे होता है? एक्टोडर्म से होता है। याद किस तरीके से रखेंगे देखो, बस ई, बस ई। तो यहाँ पर बी का मतलब क्या है? ब्रेन है। क्या है? ब्रेन है। और एस का मतलब है स्पाइनल कॉर्ड। क्या है? स्पाइनल कॉर्ड, मेरुदंड। और इस ई का क्या मतलब है? Cornea conjunction lens retina, cornea conjunction lens retina, cornea संयोजक लेंस रेटिना। कॉर्निया में भी ई है और रेटिना में भी क्या है, ई है। तो आप इस तरीके से याद रखोगे कि इनमें ई है तो आप इसे ई से याद रखोगे, है ना। और इस ई का क्या मतलब है? एपिडर्मिस, स्किन। और इसी ई से मतलब है एपिडर्मल ग्लैंड। और एपिडर्मल ग्लैंड के अंतर्गत देखिए sweat gland, mammary gland, hair, nail और हुक्स, ये सब आते हैं। और इस ई का मतलब है इंटरनल एयर। तो इन सभी ऑर्गन का निर्माण किससे होता है? एक्टोडर्म से होता है। किससे होता है? एक्टोडर्म से होता है। ठीक है, इसके अलावा देखिए pineal gland, adrenal medulla, enamel teeth और pituitary gland. Pineal gland, adrenal medulla, enamel teeth और पिट्यूटरी ग्लैंड, इन सभी का निर्माण किससे होता है? एक्टोडर्म से होता है। किससे होता है? एक्टोडर्म से होता है। ठीक है, अब देखो fate of mesoderm. Fate of mesoderm, mesoderm के द्वारा कौन-कौन से ऑर्गन का निर्माण होता है? डायग्राम आपको यहाँ पर नजर आ रहा है और डायग्राम में सबसे ऊपर आपको नजर आ रहा है सर्कुलेटरी सिस्टम। ये क्या है? ये अपना है सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, और ये है मसल्स, और ये है अपना खूबसूरत सा क्या है, हार्ट है। क्या है? हार्ट है। और ये आपको नजर आ रही है बोन, और ये है किडनी लाइनिंग, और किडनी लाइनिंग के नीचे की तरफ आपको नजर आ रहा है यूरिथ्रा। क्या नजर आ रहा है? यूरिथ्रा। और किडनी के ऊपर एड्रिनल कॉर्टेक्स। तो इन सभी का निर्माण किससे होता है? मीजोडर्म से होता है। किससे होता है? मीजोडर्म से होता है। याद किस तरीके से रखोगे? देखो M B C C L कूगा, M B C C L कूगा। तो एम का क्या मतलब है? मसल्स, और बी का मतलब है बोन, और सी का मतलब है कार्टिलेज, कार्टिलेज उपास्थि, और सी का मतलब सर्कुलेटरी सिस्टम। क्या है? Circulatory system. और सर्कुलेटरी सिस्टम में आप सभी को पता है ब्लड आता है, हार्ट आता है और वेसल्स आती हैं। और ब्लड के अंतर्गत ये सब आती हैं। ये सब क्या? वेनिस, आर्टरीज और कैपिलरीज, ठीक है। और इस एल का क्या मतलब है? इस एल का मतलब है लिम्फेटिक सिस्टम। क्या? लिम्फेटिक सिस्टम, लसिका तंत्र। लसिका तंत्र के अंतर्गत देखो लिम्फ वेसल्स आती हैं, लिम्फ आती है, लिम्फोइड ऑर्गन और स्प्लीन आता है। तो इन सभी का निर्माण किससे होता है? मीजोडर्म से होता है। कूगा का क्या मतलब है? देखो के का मतलब है किडनी और यू का मतलब है यूरिथ्रा। के का मतलब है किडनी और यू का मतलब है यूरिथ्रा और जी का मतलब है गोनेड्स और ए का मतलब है एड्रिनल कॉर्टेक्स। क्या? एड्रिनल कॉर्टेक्स, ठीक है। इसके अलावा देखो coelom, mesenteries, vertebral column, primitive streak किसकी? हैंड की, और dermis of skin, dermis of skin. और आप ध्यान रखना डर्मिस ऑफ स्किन का तो निर्माण किससे होता है? मीजोडर्म से होता है। और एपिडर्मिस का, एपिडर्मिस का होता है एक्टोडर्म से, ठीक है। इसके अलावा एक और लिखोगे कनेक्टिव टिश्यू। क्या? Connective tissue. Connective tissue का ओरिजिन किससे होता है? कनेक्टिव टिश्यू किससे होता है? मीजोडर्म से होता है, ठीक है। अब देखो endoderm, fate of endoderm, fate of endoderm. Endoderm के द्वारा कौन कौन से ऑर्गन का निर्माण होता है? तो देखो ऊपर की तरफ आपको नजर आ रहा है थायराइड और पैराथायराइड, और ये है लंग्स अपने फेफड़े, और ये है स्टमक लाइन, पेनक्रियाज ये वाली, और ये है बाहर की तरफ लार्ज इंटेस्टाइन और अंदर वाली है स्मॉल इंटेस्टाइन, और ये है यूरिनरी ब्लेडर ये वाला, ठीक है, और ये है लीवर। तो इन सभी का निर्माण किससे होता है? एंडोडर्म से होता है। किससे होता है? एंडोडर्म से होता है। याद किस तरीके से रखोगे? देखो G L U M, G L U M. G का, जी से क्या हो जाएगा? ग्लैंड हो जाएंगी। कौन सी? Endocrine gland. Endocrine gland के अंतर्गत थायराइड, पैराथायराइड, थाइमस और आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, ये सब आएंगी। और एल में लंग्स आएंगे, फेफड़े, रेस्पिरेटरी सिस्टम। और रेस्पिरेटरी सिस्टम में आप सभी को पता है क्या आता है? ट्रेकिया आता है, ब्रोंकाई, ब्रोंक्योल्स और एल्विलोई। एल्विलोई रेस्पिरेटरी सिस्टम की स्ट्रक्चर और फंक्शन यूनिट होती है, ठीक है। और यू का मतलब आपको पता ही है क्या है, यूरिनरी ब्लैडर। और एम का मतलब है मिडल ईयर। तो इन सभी का निर्माण किससे होता है? मीजोडर्म से होता है। तो ये सब था कि कौन-कौन सी GERMLAYER के द्वारा कौन-कौन से ऑर्गन का निर्माण होता है। तो याद कर लेना आप इन्हें अच्छी तरीके से, और क्वेश्चंस भी करवाएंगे, सभी चैप्टर्स के करवाएंगे, लेकिन अपना जो Embryology का जो मैटर है वो बहुत ही कम बचा है, तो पहले इसे कंप्लीट कर लेते हैं, फिर हम, अ, क्वेश्चंस करेंगे। और इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।